बिहार के अररिया जिले से आ रही है बड़ी खबर। आपको बता दें कि फाइनेंस बैंक कर्मी से 12 लाख रुपए की हो गई लूट। बता दें अररिया जिले के फारबिसगंज नरपतगंज सड़क मार्ग NH 27 पर बंधन बैंक कर्मी से 12 लाख रुपए की हो गई है बड़ी लूट। दो बाइक पर सवार अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया। स्थानीय लोगों की मदद से एक अपराधी गिरफ्तार और घायल बैंककर्मी अनुमंडल अस्पताल में है भर्ती, बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया है। पुलिस जांच में जुट चुकी है।
घटना घटी है और अभी उसमें हम लोग तफ्तीश कर रहे हैं। जो कुछ घायल हुए हैं उनको हम लोग हॉस्पिटल पहुंचाए हैं, आगे की कार्रवाई में बताया जाएगा।
सर, अपराधी के गिरफ्तार होने की बात कही जा रही है।
बता दें कि फारबिसगंज डीएसपी मौके पर पहुंचे। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि बंधन बैंक के मुख्य शाखा से नरपतगंज के पलासी शाखा के लिए रुपया लेकर चार चक्का वाहन से जा रहे थे। इसी क्रम में दो बाइक पर सवार चार अपराधियों ने ओवरटेक किया, चार चक्का वाहन को रोका और हथियार के बल पर लूट की घटना को अंजाम दे दिया। इस घटना में अपराधियों के द्वारा फायर करने की भी बात कही जा रही है। लूट की वारदात के क्रम में दो बंधन भागकर्मी गंभीर रूप से घायल भी हैं। अनुमंडलीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है, बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया है। वहीं स्थानीय लोगों की मदद से एक अपराधी को पुलिस ने पकड़ने में सफलता भी प्राप्त की है। आपको बता दें कि फारबिसगंज डीएसपी मौके पर पहुंचकर मामले की जांच में जुट चुके हैं। पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच पड़ताल कर रही है। वहीं नाकेबंदी कर अपराधियों की गिरफ्तारी में पुलिस जुट चुकी है। आपको बता दें 12 लाख रुपए की लूट की बात सामने आ रही है। बंधन बैंक कर्मी से 12 लाख रुपए की लूट। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है बिहार के अररिया के फारबिसगंज से, जहां 12 लाख रुपए की लूट की बड़ी खबर सामने आई है। anubhavi aankhen news के लिए अररिया से मनीष कुमार की रिपोर्ट। सब्सक्राइब भी कर दीजिए। दोस्तों, आप हमसे जुड़ने के लिए अपना पासपोर्ट साइज फोटो और एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी हमें भेज दें और हमसे जुड़ें। हमारे से जुड़ने के लिए इस नंबर पे आप हमसे बात कीजिए। हमारा नंबर है 8826227802।